नमस्कार विद्यार्थ्यांनो, मी प्राची लुडबे, तुमची व्हर्च्युअल टीचर. बृहन्मुंबई महानगरपालिका शिक्षण विभाग अंतर्गत व्हर्च्युअल क्लासमध्ये तुम्हा विद्यार्थ्यांचे हार्दिक स्वागत. मुलांनो, कोविड नाईन्टीन कालावधीत शाळा बंद असल्या तरी तुमचे शिक्षण चालू राहावे यासाठी बृहन्मुंबई महानगरपालिकेने तुम्हाला घरी बसून दर्जेदार शिक्षण मिळावे या हेतूने एज्युकेशन फॉर ऑल इनिशिएटिव्ह अंतर्गत बी एम सी एज्युकेशन हे चॅनेल सुरू केले आहे. मुलांनो, तुम्हाला या चॅनेलचा नक्कीच लाभ होईल. मुलांनो, तुम्ही मला विज्ञान व गणित शिकवताना पाहिलं असेल, पण आज मी तुम्हाला हिंदी हा विषय शिकवणार आहे. आपण इयत्ता पाचवी हिंदी सुलभ भारतीमधील एक नवीन पाठ पाहणार आहोत. चला तर पाठाला सुरुवात करूया.
नमस्ते बच्चों, मैं आपकी वर्चुअल टीचर प्राची लुडबे। आज हम कक्षा पांचवी हिंदी सुलभ भारती में एक नया पाठ सीखेंगे। प्रथम हम अपने किताब हिंदी सुलभ भारती पांचवी कक्षा की जो किताब है उसके बारे में थोड़ी जानकारी लेंगे। यह है अपने किताब का मुखपृष्ठ। देखिए, इस मुखपृष्ठ में अलग-अलग चित्र दिखाई दे रहे हैं, जहां आपके जैसे बच्चे हैं। एक प्राकृतिक चित्र है, पेड़, पेड़ के साथ पेड़ के नीचे कोई जानवर है। प्राकृतिक चित्र में घर दिखाई दे रहे, कोई पुलिस दिखाई दे रहे हैं, एक महिला कई महिलाओं को उद्बोधन दे रही है। ये अपना प्लेटफॉर्म, ट्रेन जा रही है या बस जा रही है और कोई बच्चे आपके जैसे बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। इसे कहते हैं शीर्षक पृष्ठ है, अंदर का एक पृष्ठ है। यहाँ भी देखो आपके जैसे बच्चे स्कूल में जा रहे हैं, कई जानवर दिखाई दे रहे हैं यहाँ वहाँ उछल कूद करते हुए। यहाँ एक क्यूआर कोड है नीचे की तरफ। इस क्यूआर कोड के माध्यम से अपने डिजिटल पाठ्यपुस्तक एवं प्रत्येक पाठ में जो अध्ययन अध्यापन के लिए संबंधित उपयुक्त जानकारी है वो जानकारी आपको इस क्यूआर कोड से इसे स्कैन करने पर उपलब्ध हो सकती है।
फिर ये जो है अपने बुक का आखिरी पृष्ठ, मल पृष्ठ जिसे कहते हैं। देखो ये बच्चे खेल कूद कर रहे हैं और पढ़ाई भी कर रहे हैं। कई बच्चे खेल रहे हैं, आप भी अपने रिसेस में खेलते हो ना, ऐसे खेल रहे हैं। ये मछलियाँ पकड़ रहा है पानी में, ये फोटोज खींच रहा है। एक बच्चा पेड़ के नीचे पढ़ाई कर रहा है और एक बच्ची चित्र बना रही है। आपको भी ऐसे खेल कूद करके ही अपनी पढ़ाई करनी है, सही है ना बच्चों? और क्या है किताब में? और किताब में प्रतिज्ञा, अपनी प्रतिज्ञा है, देन अपने भारत का संविधान है जो आपको पढ़ना है, और यह है अनुक्रमणिका, कौन से कौन से पाठ अपने को पढ़ने हैं साल भर में। पूरे जो पाठ है उस, उसको, उन पाठों को दो भागों में बांटा गया है, पहली इकाई और दूसरी इकाई। पहली इकाई में कुछ पाठ है और दूसरी इकाई में कुछ पाठ हमें पढ़ने हैं। तो चलो बच्चों, आज हम पहली इकाई में पहला भाग जो है आओ खेले। आओ हम अपनी पढ़ाई शुरू करने के पहले कुछ खेल खेलते हैं, है ना बच्चों? बच्चों, आप अभी मैं जो चित्र दिखा रही हूँ उनमें से कई ना कई खेल आपने जरूर खेले होंगे। देखिए इन चित्रों को, बराबर ना? पहले चित्र में कबड्डी खेल रहे हैं बच्चे, दूसरे खेल में क्रिकेट चल रहा है, तीसरे चित्र में एक गेम खे चल रहा है। बच्चे, छोटे बच्चे आपके जैसे एक खेल खेल रहे हैं, ये तो आपको मालूम ही होगा, आप खेलते होंगे। फिर ये भी चित्र आपको मालूम है और ये भी सबको मालूम है। तो ऐसे बहुत सारे अपने आसपास अपने को बच्चे खेल खेलते हुए दिखाई देते हैं। कई खेल आप भी खेलते हो, स्कूलों में भी खेले होंगे, बराबर ना? तो इन्हीं में से कई खेलों की अब हम जानक-, जानकारी लेने वाले हैं। अभी आपको यहाँ लिखना कुछ नहीं, सिर्फ पहचानना है और मुझे बताना है। आओ खेले। देखिए बच्चों, ये पहले चित्र में कौन सा खेल दिखाई दे रहा है आपको? आप मुझे बता सकते हैं इस चित्र खेल का नाम? इस चित्र में देखो, कुछ बच्चों ने कुछ, अ, इसमें टाइल्स लगाए हुए, ईंट के टुकड़े लगाए हुए हैं और गेंद से उसे मारने की कोशिश कर रहे हैं। इस गेंद, अ, गेम को या खेल को क्या कहते हैं मालूम है आपको?
इस खेल को कहते हैं लगोरी। कौन सा खेल है ये? लगोरी। लगोरी ये खेल महाराष्ट्र के गांवों में एक लोकप्रिय खेल है। यह खेल किसी खुली जगह में दो दलों के बीच, दो दल रहते, दो ग्रुप रहते हैं, दो दलों के बीच खेला जाता है। और इसमें क्या करते हैं, देखो ये दूसरे चित्र में भी दिखाया है। टाइल्स, टाइल्स रहती है ना टूटी हुई, तो तुटलेले जे टाइल्सचे तुकडे असतात किंवा विटेचे तुकडे असतात, ते सात तुकडे एकावर एक लावतात। असे पहा दुसऱ्या चित्रातही तुम्हाला दिसत आहे, एक के ऊपर एक रखे जाते हैं। और दोनों दलों के खिलाड़ी बारी बारी से गेंद से इस टाइल्स या ईंट के टुकड़े को गिराते हैं। देखो आपको इस चित्र में दिखाई देगा, दोन गट असतात आणि एका गटातले मुलं आधी खेळतात, नंतर दुसऱ्या गटातले मुलं, आणि ते बॉलने हे जे टाईल्सचे तुकडे आहेत त्या मुलांना जे मिळेल ते घेतात. दगड असतील दगड घेतात, एकामेकावर राहिले पाहिजे, दगड राहत नाहीत ना, त्यामुळे विटांचे तुकडे किंवा टाईल्सचे तुकडे असतात, ते एका गटातली मुलं पाडण्याचा प्रयत्न करतात, मग दुसऱ्या गटातील मुलं पाडण्याचा प्रयत्न करतात. अशा प्रकारे पाडल्यानंतर मग काय करतात, टुकड़े गिरने पर उस दल के बच्चे भागते हैं। जिस दल के बच्चों ने टुकड़े गिराए हैं वो बच्चे भागते हैं और दूसरे दल के बच्चे उसी गेंद से क्या करते हैं, दूसरे दल के बच्चे उसी गेंद से उनको मारकर आउट करने की कोशिश करते हैं। इस बीच पहले दल के बच्चे सात टुकड़ों को फिर एक दूसरे के ऊपर रखने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ बच्चे खेल रहे हैं, आपको दिखाई दे रहा है ना। पहले दल के बच्चों ने ईंट के टुकड़ों को गिराया और दूसरे दल के बच्चे क्या कर रहे हैं, गेंद से उन्हें आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जो जिन्होंने गिराई वही बच्चे फिर से टुकड़े को एक के ऊपर रखने की कोशिश कर रहे हैं और अगर वो टुकड़े एक के ऊपर रख पाए उनको आउट करने के पहले तो वो जीत गए, अगर वो नहीं रख पाए तो हार गए। देखो ये बच्चे कैसे खेल रहे हैं, आपको दिखाई दे रहा है ना। देखो बच्चा उसको आउट करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अभी ये क्या करेगा, अभी वो वहाँ जाके तुरंत वहाँ सब ईंटें एक के ऊपर रखने की कोशिश कर रहा है। देखो उसने रख दिए, वो जीत गया। इस तरह ये खेल खेला जाता है।
अभी ये एक दूसरा खेल है। देखो इस खेल को पहचानो और बताओ मुझे कौन सा खेल है ये। हाँ, गुल्ली डंडा। गुल्ली डंडा यह खेल भी आप खेलते होंगे। जब स्कूलों को छुट्टी है, लॉकडाउन है, कोरोना की महामारी से हम लोग घर में हैं, लेकिन उसके पहले तो आप खेले होंगे। यह खेल गांव और शहरों का एक लोकप्रिय खेल है। इस खेल में गुच्छी या गड्ढे के दो किनारों पर लकड़ी की नोकदार गुल्ली रखी जाती है। ये जो लकड़ी की नोकदार गुल्ली आपको दिख रही है, ये गुल्ली जो है दोनों सिरों को नोकदार होती है और ऐसी ही ये गुल्ली जो है इसे डंडे से उछाल कर फेंका जाता है। आसपास खड़े खिलाड़ी गुल्ली को लपकने की ताक में रहते हैं। देखो आप चित्र में दिखा रही है कैसे डंडे से इसको क्या कर रहा है, उछालने की कोशिश कर रहा है ये बच्चा। इस चित्र में भी आप देख सकते हैं। फिर गुल्ली लपक लेने पर उछालने वाला खिलाड़ी आउट हो जाता है अथवा दूर गई गुल्ली जो है वहां से फेंकने पर डंडे में लगने से भी खिलाड़ी आउट हो जाता है। ये भी खेल खुले मैदान में ही खेला जाता है। आउट न होने तक गुल्ली उछालने वाला खिलाड़ी अपना दाव खेलते ही रहेगा, उसका दाव जारी रहेगा। तो ऐसा ही ये खेल है गुल्ली डंडा। अभी ये खेल देखो, इसे देखो और पहचानो बच्चों, ये कौन सा खेल है। दोनों चित्र में देखो, आपको जरूर पता चलेगा इस खेल के बारे में। हाँ सही, कौन सा गेम है ये? इसे बोलते हैं कबड्डी। कौन सा गेम? कबड्डी। इसमें भी दो दल होते हैं। एक दल का खिलाड़ी क्या करता है, देखो व्हाइट शर्ट में जो है ना, वो क्या करता है, दूसरे दल में कबड्डी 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 आहिस्ते आवाज में बोलते हैं कबड्डी कबड्डी कबड्डी, और बोलते बोलते घुस जाता है दूसरे दल में। और वह एक ही सांस में ऐसे शब्द बोलते बोलते दूसरे दल के खिलाड़ी को छू कर आउट करने का और अपने जो अपने पाले में यानी अपने गढ़ में पहुंचने का प्रयत्न करता है। लेकिन अगर उसने ये झट से नहीं किया, झट से नहीं किया तो क्या हो जाएगा, उसके जो दूसरे दल वाले जो हैं उसे पकड़ने की कोशिश करेंगे और उसे पकड़ते पकड़ते अगर वो जो टच लाइन होती है ना, वो लाइन को अगर उसने टच किया, देखो यहाँ चित्र में, तो जितने लोगों ने, जितने खिलाड़ियों ने उसे पकड़ा है उतने आउट हो जाते हैं। तो इसलिए इस गेम में हर एक खिलाड़ी को, जो पहले दल वाले या दूसरे अपोजिट दल वाले जो है, विरुद्ध दल वाले खिलाड़ियों को फुर्तीला होना आवश्यक है। फुर्तीला यानी क्या, चपळ असलं पाहिजे। कारण जो पहिला जो तिथे बघा पिवळ्या शर्टमध्ये जो इथे घुसला आहे दुसऱ्या दलात, त्याने कबड्डी कबड्डी म्हणून आउट करून पटकन जर नाही गेलं तर त्याला असं ते पकडणार ना।
त्यामुळे तो तर आउट होणार, पण त्याने ह्या लाईनला स्पर्श केला तर त्याला पकडणारे विरुद्ध दलातले जे आहेत ते आउट होतात। अशा प्रकारे हा गेम प्रो कबड्डी आप देखते ही होंगे। प्रो कबड्डी में ऐसे अलग-अलग टीम्स के मैच होते हैं। इसके बाद अगला खेल है। अगला खेल ये भी आपको आसानी से पहचाना जा सकता है। बच्चे खेलते हैं छुट्टियों में, तो आप ये खेल तो अक्सर खेलते हैं, क्रिकेट, बराबर ना। इस, इसमें भी दो दल होते हैं और प्रत्येक दल में यहाँ ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। एक दल गेंदबाजी और दूसरा दल बल्लेबाजी, बॉलिंग आणि बॅटिंग, बरोबर ना। गेंदबाजी म्हणजे बॉलिंग, बल्लेबाजी म्हणजे बॅटिंग करणारे असतात। यह भी मैदानी खेल है और ये पिच पर खेला जाता है। क्रिकेट का पिच म्हणतो ना आपण, क्रिकेटचा पिच। अधिक रन इथे जिंकतो कोण? जो जी टीम, दोन टीम असतात ना, मग जी टीम जास्त रन करते, जास्त धावा करतात, ती टीम जिंकते। अधिक रन बनाने वाली जो टीम होती है, जो दल होता है, उसका, उस टीम की विजय होती है। यह खेल रबड़, टेनिस अथवा सीजन बॉल से खेला जाता है। क्रिकेट का ये खेल है, आप सभी को मालूम है, आप देखते भी हैं। अभी तो आप आईपीएल चालू हो गए, चालू है, आपको मालूम है। ऐसे इस अलग-अलग गेम्स, खेलों के बारे में इस भाग में हमने जानकारी ली है। और एक चित्र मैंने अभी रखा है आपको जानने के लिए, आपको जरूर मालूम होगा ये गेम क्या है। मालूम है ना आपको? ये गेम है खो-खो। स्कूलों में भी आप ये गेम खेलते हैं। बच्चों, खेलना बहुत आवश्यक है। अपने शरीर की तंदुरुस्ती के लिए खेल कूद करना ही चाहिए। ये खेल कूद से अपने शरीर को व्यायाम हो जाता है, तंदुरुस्त होते हैं और उसी के साथ हम लोग अच्छी पढ़ाई कर सकते हैं। और अच्छी तंदुरुस्ती के लिए अच्छा खाना भी आवश्यक है, तो ही हम अच्छी खेल खेल सकते हैं। अभी अभी मैंने जो पढ़ाया उसके ऊपर हम कुछ प्रश्न मैं पूछती हूँ आपको, सिर्फ आपको उत्तर देने हैं, आपको यहाँ कुछ लिखना नहीं है। देखो, कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। मैंने कुछ शब्द दिए हैं आपको, पिच, टाइल्स, रन, कबड्डी और नोकदार। अभी आपको ये जो शब्द है यहाँ मुझे बताने हैं क्या-क्या शब्द आएंगे। पहला वाक्य है, गुल्ली दोनों ओर डैश लकड़ी की बनी होती है। कैसी लकड़ी की बनी रहती है?
नोकदार। यस, सही है आपका उत्तर, नोकदार। दूसरा वाक्य, डैश का खिलाड़ी दूसरे दल से किसी खिलाड़ी को छूकर उसे आउट करने का प्रयत्न करता है। कौन सा, कौन से गेम का, कौन से खेल का खिलाड़ी बताओ बच्चों? कबड्डी। सही उत्तर दिया आपने, कबड्डी का खिलाड़ी दूसरे दल से किसी खिलाड़ी को छूकर उसे आउट करने का प्रयत्न करता है और अपने दल में तुरंत चला आता है। तीसरा विधान, लगोरी में डैश या ईंट के साथ टुकड़े एक के ऊपर एक रखे जाते हैं। क्या ईंट और कौन सा दूसरा चीज यूज करते हैं बच्चे? टाइल्स। कौन सा? टाइल्स। लगोरी में टाइल्स या ईंट के साथ टुकड़े एक के ऊपर एक रखे जाते हैं। चौथा विधान, क्रिकेट का खेल मैदान में डैश पर खेला जाता है। कहाँ खेला जाता है? डैश मतलब पिच पर। सही उत्तर है, पिच पर खेला जाता है। क्रिकेट में अधिक डैश बनाने वाला दल विजयी होता है। क्या अधिक बनाने वाला कौन सा दल विजयी होता है? कुठला, कुठली टीम जिंकते क्रिकेटमध्ये? अधिक रन। सही उत्तर है, अधिक रन बनाने वाला दल विजयी होता है। और भी एक प्रश्न मैंने आपके लिए रखा है। सही विधान के सामने, सही विधान के सामने, एक मिनट, हाँ, सही विधान अगर होगा तो उसके सामने आपको ऐसे टिक लगानी है और गलत विधान होगा तो उसके सामने आपको क्रॉस ये चिन्ह लगाना है। देखिए विधान, गुल्ली लकड़ी की बनाई जाती है। कैसे है विधान? ये सही है गलत है? सही है, गुल्ली लकड़ी की बनाई जाती है ना। दूसरा विधान, क्रिकेट में प्रत्येक दल में बारह-बारह खिलाड़ी होते हैं। सोचो बच्चों, सही है क्या विधान ये? आप तो क्रिकेट देखते हो। गलत है, क्योंकि क्रिकेट में बारह नहीं ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, ठीक है ना। कबड्डी में दूसरे दल में, कबड्डी में दूसरे दल में खेलने जाने वाले खिलाड़ी की सांस नहीं टूटनी चाहिए। सही है ना। त्याने काय झालं पाहिजे? चपळ असलं पाहिजे, त्याचा दम त्याने हे नाही केला पाहिजे, कारण जर तो स्लो झाला तर त्याला पकडतील, म्हणून त्याने पटापट कबड्डी कबड्डी म्हणून आउट होऊन आपल्या दलात पळायचं आहे। इसलिए उसकी सांस नहीं टूटनी चाहिए। तो ये विधान सही है।
आगे, लगोरी तीन दलों के बीच खेला जाता है। सोचो बच्चों, ये विधान सही है या गलत है? ये विधान गलत है। लगोरी हो या क्रिकेट हो या खो खो हो, दो दलों के बीच ही खेला जाता है। और आगे का सेंटेंस है, कबड्डी का खेल कमरे में खेला जाता है? नहीं, गलत। कबड्डी का खेल कहाँ खेला जाता है? खुले मैदान में ही खेला जाता है। अभी ये उत्तर आपने सही उत्तर दिए। अभी मैं कुछ प्रश्न आपको सोचने के लिए रख रही हूँ। निम्नलिखित प्रश्नों के आप उत्तर दो, आपको लिखना कुछ नहीं है। हम खेलों के बारे में हम लोगों ने जानकारी ली है। अभी इन प्रश्नों के उत्तर आपको सोचकर आपके घर में आपके भाई होंगे, बहन बहन होंगे, उनको बताने हैं। पहला प्रश्न है, गुल्ली डंडा कहाँ खेला जाता है? दूसरा प्रश्न है, गुल्ली कहाँ रखी जाती है? लगोरी कहाँ खेला जाता है? और क्रिकेट का बल्ला किस काम आता है? इन प्रश्नों के उत्तर आप आपके घर के जो मेंबर जो होते हैं उनको आप बता सकते हैं। तो आज के पाठ में हम यही रुकेंगे। धन्यवाद।
आज आपण या भागात इथेच थांबूया. माझा व्हिडिओ आवडला असेल तर लाईक करा, शेअर करा आणि बी एम सी एज्युकेशन चॅनेलला सबस्क्राईब करा. तसेच बेल आयकॉन प्रेस करा की ज्यामुळे तुम्हाला नवीन नवीन व्हिडिओचे नोटिफिकेशन्स मिळतील. धन्यवाद.